नमस्कार बच्चों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ चूरू द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेस में आज हम रीतिकालीन कवि पद्माकर के रस निरूपण का अध्ययन करने जा रहे हैं। रस निरूपण में एक सखी जो कृष्ण की वियोग व्यथा और उनकी प्रेम निष्ठा को देखकर आई है और आने के बाद कृष्ण की जो वियोग व्यथा और एक निष्ठा का वर्णन करते हुए कहती है, क्या कह रही है देखिए, ऐसी ने देखी सुनी सजनी धनी बाढ़त जात वियोग की बाधा, त्यों पद्माकर मोहन को तब ते कल है न कहूँ पल आधा। देखिए क्या है कि श्री कृष्ण जब से राधा से अनुराग करने लगे हैं तब से वियोग व्यथा से ग्रस्त हो गए हैं और उनकी उस दशा को देखकर एक सखी या कोई गोपी दूसरी से कहती है कि हे सखी, किसी स्त्री के वियोग में इस प्रकार की निरंतर बढ़ती हुई बेचैनी मैंने पहले कभी न तो देखी है और न कभी सुनी ही है। ऐसी न देखी सुनी सजनी कि हे हे सखी, हे सहेली, ऐसी बेचैनी ना तो मैंने पहले कभी देखी और ना कभी सुनी। पद्माकर कवि कहते हैं कि राधा से बिछुड़ने पर श्री कृष्ण को आधे क्षण के लिए भी शांति नहीं मिल रही है। बाढ़त जात वियोग की बाधा, त्यों पद्माकर मोहन को तब ते कल है न कहूँ पल आधा। पद्माकर कवि कहते हैं कि तब से मोहन को, श्री कृष्ण को आधे, यानी एक पल तो बहुत बड़ा है, आधे पल के लिए भी कृष्ण को शांति नहीं है। लाल गुलाल घला घल में द्रग ठोकर दे गई रूप अगाधा, के गई के चटकेसी मन ले गई ले गई ले गई राधा। पद्माकर कवि कहते हैं कि राधा से बिछुड़ने पर कृष्ण को आधे पल के लिए भी शांति नहीं मिलती है। लाल रंग की गुलाल के ढेर में अगाध रूप संपन्न राधा अपनी आंखों की ठोकर मार गई है। लाल गुलाल घलाहल में द्रग ठोकर दे गई रूप अगाधा। अगाधा मतलब गहरी, घलाहल, घलाहल का मतलब क्या है? ढेर, यानी लाल गुलाल की ढेर में अगाध रूप संपन्न राधा अपनी आंखों की ठोकर मार गई है, जिससे वह गुलाल, जब गुलाल का ढेर है और गुलाल के ढेर में हम ठोकर मारेंगे तो क्या होगा? गुलाल सर्वत्र उड़कर व्याप्त हो जाएगी। अर्थात श्री कृष्ण का सर्वांग प्रेम के रंग में रंजित हो गए हैं।
वहाँ राधा वहाँ से क्या गई? वह तो कृष्ण के मन को जादू से वशीभूत करके अपने साथ ले गई। के गई के चेटक सी, चेटक मतलब जादू टोना, कि वह राधा वहाँ से गुलाल के ढेर में ठोकर मार के क्या गई, अर्थात आँखों से ठोकर मार के क्या गई, के गई के चेटक सी मन ले गई, अर्थात वह राधा ऐसे वहाँ से चले गई जैसे कृष्ण के मन को जादू से वशीभूत करके अपने साथ ले गई। ले गई ले गई राधा, अर्थात वो राधा हैं, वो श्री कृष्ण के मन को या कृष्ण के ऊपर कोई जादू टोना सा करके चली गई हैं। और उसके बाद कृष्ण राधा के प्रेम में इस तरह से व्याकुल बेचैन हैं कि उस गोपी ने, उस सखी ने ऐसी बेचैनी ना तो पहले कभी देखी और ना कभी सुनी। आगे देखिए क्या है। ए हो नंदलाल ऐसी व्याकुल परी है बाल, हाँ ही चली तो जेरी जुरी जाएगी। कहे पद्माकर नहीं तो ये झकोरे लगे, और लो अचाक बिन घोरे घुरे जाएगी। देखिए क्या है, नायिका की दूती या सखी कहती है कि हे नंदलाल कृष्ण। अब देखिए क्या होता है प्रेम में, जब एक सखी वियोग दशा में व्याप्त रहती है तो दूसरी सखी कृष्ण के समक्ष उसे सलाह दे रही है और श्री वह कृष्ण के समक्ष राधा की वियोग व्यथा का उल्लेख उससे मिलने की सलाह देती हुई चित्रित कर रही है कि नायिका की द्वितीय सखी कहती है कि हे नंदलाल कृष्ण, ए हो नंदलाल ऐसी व्याकुल परी है बाल, कि हे नंदलाल कृष्ण आपके वियोग में व्यथित होकर वह ब्रजबाला राधा इस प्रकार पड़ी हुई है। किस प्रकार पड़ी हुई है? हाँ ही चली जो जोरी जुरी जाएगी। किस प्रकार पड़ी हुई है कि अगर आप उसके समीप अभी शीघ्र ही चलोगे तो आपकी जोड़ी मिल जाएगी, अन्यथा नहीं। हाँ ही तो चलो, यानी अभी चलोगे तो जोड़ी जुड़ जाएगी तो आपकी जोड़ी मिल जाएगी, अन्यथा नहीं, अर्थात उसके मृत्यु आपके दर्शन के बिना समीप ही समझिए। अगर आप अभी नहीं चले तो वियोग की अग्नि की तेज लपटों की हवा के झोंके से वह ओले की तरह शीघ्र ही बिना घोले ही घुले जाएगी। कहे पद्माकर नहीं तो ए झकोरे लगे। पद्माकर कवि कहते हैं कि नहीं तो अगर आप नहीं गए तो अभी वह राधा ओरे लो अचाक बिन घोरे घुल जाएगी, कि जिस प्रकार से ओले बिना घुले ही, बिना घुलाए ही पानी में शीघ्र घुल जाते हैं, ऐसे ही वह सखी कह रही है कि राधा वियोग में इस तरह से तड़फ रही है, वियोग की अग्नि में इस तरह से जल रही है कि वियोग की अग्नि की तेज लपटों की हवा से के झोंके से वह ओलों की तरह शीघ्र ही बिना घोले ही घुल जाएगी। सिरे उपचारन घनेरे घन सारण को देखत ही देखो दामिनी लोधुरी जाएगी। और क्या है कि अगर कपूर चंदन, देखिए क्या है, सिरे उपचारन घरों ने घनेरे घन सारन को, घन सारन मतलब कपूर, सिरे मतलब ठंडे, दामिनी, दामिनी मतलब बिजली, दूरी, दूरी मतलब छुपना। तो देखिए क्या है कि अगर कपूर चंदन आदि ठंडे उपचारों को अपनाने की बात आपने सोची तो इन उपचारों को तो देखते ही वह बिजली की तरह छिप जाएगी। तो ही लग चैन जो लो चेती है न चंदमुखी, चेतेगी कहाँ लो चांदनी में चूरी जाएगी। और क्या है कि चंद्रमा के समान, चंद्रमुखी अर्थात चंद्रमा के समान मुख वाली उस ब्रजबाला को शांति तभी मिल रही है, तब तक मिल रही है जब तक कि वह होश में नहीं आती है। तो ही लग चैन, यानी उसे चैन तभी मिलता है जो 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 लो चेती ने, कि जब वह चेत में नहीं रहता अर्थात होश में नहीं रहती है तभी उसे शांति या चैन मिलता है। अगर वह कहीं होश में आ गई और आप उसके समीप नहीं हुए तो वह चांदनी में चुरा ली जावेगी। चेतेगी अर्थात उसको होश आया, कहें तो चांदनी में चुर जाएगी, अगर उसको होश आ गया तो वह चांदनी में ही चुरा ली जाएगी, अर्थात सबके देखते देखते ही प्राणों का त्याग कर देगी, क्योंकि आप ही उसके प्राणों के आधार हैं, आपके दर्शन के बिना उसका जीवित रहना असंभव है। तो इस प्रकार से राधा की वियोग व्यथा का चित्रण कवि पद्माकर जी ने किया है। और इस पद्यांश में हम देखते हैं कि अनुप्रास, रूपक और उपमा अलंकारों का प्रयोग हुआ है। कवित छंद की पदमेत्री, नाद सौंदर्य एवं गति यति हमें दिखाई देती है। अगले कक्षा में हम कवि पद्माकर जी का ही अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।